हेलो दोस्तों, welcome to online study point. दोस्तों आज asian games समाप्त हो चुके हैं, तो asian games से रिलेटेड सारे क्वेश्चन इस वीडियो में देखेंगे। और मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूं कि आगामी 2018 एग्जाम्स में जो भी एग्जाम होंगे, SSC, bank, RAILWAY, PSC, POLICE या कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम, कोई भी प्रतियोगी परीक्षा हो, asian games से रिलेटेड 2 से 3 क्वेश्चन पक्का पूछा जाएगा। ठीक है, तो यदि आप इस पूरा वीडियो को देख लेते हैं ध्यान से तो आपका एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद, क्योंकि मैं सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में आपको बताऊंगा। टोटल 30 क्वेश्चन, उसके साथ साथ मैं जो एक्स्ट्रा फैक्ट आपको बताऊंगा जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी ये आपके आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। यदि पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी सिलेक्टेड क्वेश्चन मैं बनाया हूँ। ठीक है दोस्तों, मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें Online Study Point सर्च करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और मैं अपने Unacademy प्रोफाइल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके हमें फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर बनाए गए वीडियोस बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको डेली इसी तरह की वीडियोज़ मिलती रहे। और वीडियो यदि अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करिएगा हौसला बढ़ाने के लिए, और इसे प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। ठीक है, और चैनल को सपोर्ट भी करिए। चलिए पहला क्वेश्चन है, बहुत ध्यान से सुनिएगा, एक एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो इग्नोर मत करिएगा, स्किप मत करिएगा, जरूर देखिएगा लास्ट तक। पहला क्वेश्चन है, एशियाई खेल 2018 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों Asian game 2018 का आयोजन हुआ है इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पालेमबांग शहरों में। आपको बता दें कि 18 अगस्त से 2 सितंबर तक इंडोनेशियाई शहर जकार्ता और पालेमबांग में हुए हैं ये गेम। और आपको बता दें दूसरी बार है यह जब जकार्ता उन्नीस सौ बासठ के बाद स्पोर्ट्स खेल की मेज़बानी कर रहा है। ठीक है, ये सेकेंड टाइम है 1962 के बाद से, और अभी ये फिर से एशियाई खेल 2018 का आयोजन हुआ है इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पालेमबांग में। आपको दोस्तों मैं हिस्ट्री से लेकर करंट तक का बता देता हूँ पूरी जानकारी asian games से रिलेटेड। तो एशियाई खेलों का शुरुआत कब हुआ था? 4 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को नई दिल्ली में हुआ था पहली बार। ठीक है, पहली बार कहाँ पे हुआ था? नई दिल्ली में 4 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को। और इससे पहले का जो asian games हुआ था 2014 का दोस्तों, वो हुआ था दक्षिण कोरिया इंचियोन में। और नेक्स्ट कहाँ पे होगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अगला जो asian games होगा वो होगा चीन की, चीन के शहर हांगझू में। 2022 का जो अगला asian games होगा चीन के हांगझू में होगा। ठीक है, और दोस्तों आपको इसमें बता दें कि इसमें जो asian games 2018 का उद्घाटन समारोह का ध्वजवाहक कौन था? तो भारत की तरफ से ध्वजवाहक थे भाला फेंक जेवलिन थ्रोवर नीरज चोपड़ा। ठीक है, जेवलिन थ्रोवर नीरज चोपड़ा को भारतीय दल का ध्वजवाहक चुना गया था। ठीक है, और इसमें टोटल 45 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था asian games 2018 में, और 40 खेलों में चार सौ पैंसठ स्पर्धाएँ हुई थी। ठीक है, 40 खेलों में चार सौ पैंसठ स्पर्धाएँ। और इस, इससे रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताता हूँ कि asian game 2018 में पहली बार कौन-कौन से खेल आयोजित हुए हैं। पहली बार हुए हैं ई स्पोर्ट्स और कैनो पोलो। ठीक है, ई स्पोर्ट्स और कैनो पोलो जो दो खेल पहली बार खेले गए हैं।
और आपको बता दें कि एशियन गेम 2018 का शुभंकर क्या था? भिन्न भिन्न काका और अतुंग। अब ये भिन्न भिन्न काका तुंग है क्या, ये आपके लिए जानना जरूरी है, एग्जाम पूछा सकता है। भिन्न भिन्न एक स्वर्ग की चिड़िया और अतुंग एक हिरण है और काका एक गैंडा है, ठीक है। और ये बता दें तीनों जो है ये तीनों देश के पूर्व, मध्य और पश्चिमी क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करते हैं। एशियन गेम 2018 का ध्येय क्या है? तो ध्येय था एशिया की ऊर्जा। और मुख्य जो स्टेडियम था दोस्तों वो था गेलोरा बुंग कर्नो स्टेडियम। और समापन समारोह में दोस्तों हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल भारत की ध्वजवाहक रहेंगी, ठीक है, ध्वजवाहक थी। समापन समारोह में जो हॉकी टीम की कैप्टन है रानी रामपाल, वो भारत की तरफ से ध्वजवाहक होंगी। तो इतने सारे फैक्ट पहले क्वेश्चन से आपको जानकारी मिल जाती है। इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में आपको एक्स्ट्रा फैक्ट बताऊँगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एशियाई खेल 2018 का शुभंकर क्या है? मैं आपको बता चुका हूँ। एशियाई खेल 2018 का शुभंकर है भिन्न भिन्न काका और अतुंग। इससे रिलेटेड आपको बता चुका हूँ कि भिन्न भिन्न स्वर्ग की चिड़िया, अतुंग एक हिरण और गैंडा एक जो काका एक गैंडा है। और ये तीनों जो तो तीनों देश के पूर्व, मध्य और पश्चिमी क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं, ठीक है। और दोस्तों आपको बता दें कि एशियन गेम 2018 में जो तो पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर चाइना है, टोटल 289 मेडल्स के साथ, और सेकंड नंबर पर है जापान, थर्ड नंबर पर साउथ कोरिया, और भारत इसमें है आठवें स्थान पर। पदक तालिका में भारत का कौन सा स्थान है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जा सकता है कि एशियन गेम 2018 में भारत को पदक तालिका में कौन सा स्थान मिला, तो आठवें स्थान पर टोटल 69 मेडल के साथ, 15 गोल्ड है उसमें, 24 जो तो सिल्वर मेडल है और 30 ब्रॉन्ज हैं, ठीक है। तो आप याद रखिएगा 15 गोल्ड, 24 इसमें सिल्वर है, 30 ब्रॉन्ज, टोटल 69 मेडल के साथ भारत आठवें स्थान पर है, ठीक है। चलिए तो एशियाई खेल 18 का शुभंकर क्या था? भिन्न भिन्न काका और अतुंग, यानी ये तीनों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, एशियाई खेल 18 में भारतीय टीम का नेतृत्व किसने किया था? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एशियाई खेल 18 में भारतीय टीम का नेतृत्व किया था शेफ डी मिशन ब्रजभूषण शरण द्वारा, ठीक है। शेफ डी मिशन ब्रजभूषण शरण द्वारा जो तो भारतीय टीम का नेतृत्व किया गया था, ठीक है। इसमें दोस्तों एशियाई खेल 2018 में कुल कितने भारतीय एथलीट ने भाग लिया था? तो Asian games 2018 में टोटल 572 भारतीय एथलीट्स ने जो है तो पार्टिसिपेट किया था, इसका नेतृत्व किया था शेफ डी मिशन ब्रजभूषण शरण द्वारा, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, एशियाई खेल 2018 में भारत पदक तालिका में कौन से स्थान पर रहा? तो आपको बता चुका हूँ कि पदक तालिका में भारत जो है तो आठवें नंबर पर था और पहले नंबर पर है चाइना। टोटल आपको बता चुका हूँ कि 289 मेडल्स के साथ पहले नंबर पर है चाइना, सेकंड नंबर पर है जापान, ठीक है, सेकंड नंबर पर है जापान और थर्ड नंबर पर है थर्ड नंबर पर है साउथ कोरिया, फोर्थ नंबर पर है इंडोनेशिया और जबकि नौवें नंबर पर है कजाकिस्तान, ठीक है। तो एशियाई खेल 18 में भारत पदक तालिका में कौन से स्थान पर है? यह है आठवें स्थान पर, टोटल 69 मेडल के साथ, यानी 15 गोल्ड, 24 रजत और 30 कांस्य पदक के साथ भारत जो है तो आठवें स्थान पर है पदक तालिका में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, Asian game 2018 में पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर कौन सा देश है आपको बता चुका चीन इसमें फर्स्ट नंबर पर है 289 मेडल्स के साथ, और जापान सेकंड नंबर पर है, साउथ कोरिया थर्ड पर है, और इंडोनेशिया जो है तो फोर्थ नंबर पर है। ठीक है, तो ये आप फैक्ट याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है सातवें नंबर का, एशियाई खेल 2018 में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक किसने दिलाया है? तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए। एशियाई खेल 2018 में भारत के लिए जो पहला गोल्ड मेडल दिलाया था वो दिलाया था पहलवान बजरंग पूनिया ने। किस किसने? पहलवान बजरंग पूनिया ने। आपको बता दें कि दोस्तों इन्होंने पैंसठ किलोग्राम वर्ग के जो है तो फ्री स्टाइल वर्ग में पहलवान बजरंग पूनिया ने जापान के ताइची ताकातानी को हराकर भारत के लिए पहला गोल्ड मेडल जो है तो दिलाया था। ठीक है, तो एशियाई खेल 2018 में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक किसने दिलाया? पहलवान बजरंग पूनिया ने। इन्होंने पुरुषों के फ्री स्टाइल 65 किलोग्राम जो तो वर्ग में इन्होंने दिलाया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई खेलों में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बन गई हैं? तो एशियाई खेलों में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बन गई हैं विनेश फोगाट। ठीक है, asian games में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बन गई विनेश फोगाट। आपको बता दें दोस्तों कि इन्होंने जो है तो महिला कुश्ती में 50 किलोग्राम वर्ग के फ्री स्टाइल में फाइनल में जापान की यूकी आयरी को हराया है। किसको हराया है? यूकी आयरी को हराया है और 50 किलोग्राम वर्ग के फ्री स्टाइल में हराया है। तो ये आप याद रखिएगा। और आपको बता दें विनाश ने जो तो इतिहास बनाया क्योंकि वो एशियाई खेलों में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बन गई हैं। तो एशियाई खेलों में गोल्ड मेडल कौन जीता है? पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बन गई? विनेश फोगाट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई खेलों के इतिहास में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय महिला शूटर कौन बन गई हैं? तो एशियाई खेलों के इतिहास में स्वर्ण जीतने वाली पहली महिला भारतीय शूटर बन गई राही सरनोबत। ठीक है, राही सरनोबत। देखिए दोस्तों आपको बता दें शूटर राही सरनोबत ने इंडोनेशिया में एशियाई खेलों में 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा जीती है। इसके साथ ही वो एशियाई खेलों के इतिहास में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला शूटर बन गई हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये याद रखिएगा, आगामी एग्जाम जरूर पूछा जाएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एशियाई खेलों में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय हेप्टाथलीट बनकर किसने इतिहास रच दिया है? तो asian games में गोल्ड जीतने वाली पहली भारतीय एथलीट बनकर इतिहास रच दिया, इनका नाम है सपना बर्मान, यानी ऑप्शन भी राइट है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको बता दें सपना बर्मन ने जो दोस्तों इंडोनेशिया में एशियाई खेलों में गोल्ड जीतकर उन्होंने जो तो इतिहास रच दिया है, उन्होंने दांत दर्द के बावजूद यह उपलब्धि हासिल की है। ठीक है, और ये हेप्टाथलीट इवेंट होता क्या दोस्तों, तो इनको आपको बता दूं कि महिलाओं के आउटडोर हेप्टाथलीट में सात इवेंट शामिल हैं। और इसमें बता दें कि जिसमें पहले दिन का पहले चार का आयोजन होता है, दूसरे दिन शेष तीन का होता है। और ये कौन कौन से, hundred metre hurdle second number पर होता है ऊंची कूद, थर्ड नंबर पर गोला फेंक, फोर्थ पर 200 मीटर, फिफ्थ पर लंबी कूद, सिक्स पर होता है भाला फेंक यानी जेवलिन थ्रो, और सेवन नंबर पर होता है 800 मीटर। तो एशियाई खेलों में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय हेप्टाथलीट बनकर किसने इतिहास रच दिया है? तो हिस्ट्री क्रिएट कर दिया है सपना बर्मान ने। ठीक है, स्वप्ना बर्मान ने। तो ये अगला क्वेश्चन दोस्तों, एशियाई खेल 2018 में सौरभ चौधरी ने 10 मीटर एयर पिस्टल में कौन सा पदक जीता है? इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए गोल्ड मेडल जीता है इन्होंने। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि 16 वर्षीय सौरभ चौधरी ने एशियाई खेलों में इतिहास में स्वर्ण पदक जीतने वाले पाँचवें भारतीय शूटर हैं। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एशियाई खेल 2018 में रोहन बोपन्ना और दिविज शरण ने टेनिस में कौन सा पदक जीता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है, यानी ऑप्शन ए राइट है। देखिए दोस्तों, आपको बता दें रोहन बोपन्ना और दिविज शरण ने एशियाई के पोलमबैंग में अपने पुरुषों का टेनिस युगल स्वर्ण पदक जीता है और बोपन्ना और शरण ने कजाकिस्तान के अलेक्जेंडर बुबलिक और डेनिस येवसेव को हराया है। ठीक है, कजाकिस्तान के अलेक्जेंडर बुबलिक और डेनिस एवसेव को हराया है इन्होंने। तो एशियन गेम 2018 में रोहन बोपन्ना और दिविज शरण ने टेनिस में कौन सा पदक जीता है? ये जीता है गोल्ड मेडल। अगला क्वेश्चन है थर्टीन नंबर का, एशियाई खेल 2018 में जितेंद्र पाल सिंह ने शॉर्ट पुट में कौन सा पदक जीता है? इसका राइट आंसर दोस्तों एशियाई खेल 2018 में तेजेंद्र पाल सिंह ने जो तो इन्होंने भी गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि भारत के तेजेंद्र पाल सिंह जो है इंडोनेशिया में अठारहवें एशियाई खेलों में पुरुषों के शॉर्ट पुट फाइनल में स्वर्ण पदक जीता है और उन्होंने जकार्ता में एशियाई खेलों में 20.75 मीटर के रिकॉर्ड तक फेंकने के साथ पुरुषों के शॉर्ट पुट इवेंट जीतकर भारत को अपना सातवां स्वर्ण पदक दिलाया है। ठीक है, तो एशियाई खेल 2018 में तेजेंद्र पाल सिंह ने शॉर्ट पुट में कौन सा पदक जीता है? इन्होंने भी गोल्ड मेडल जीता है। अगला क्वेश्चन है फोर्टीन नंबर का, asian games में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है? तो asian games में नीरज चोपड़ा ने जो तो कौन सा पदक जीता है? इन्होंने जीता गोल्ड मेडल। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि नीरज चोपड़ा एशियाई खेलों में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय जेवलिन थ्रोवर बन गए हैं। और आपको बता दें कि 20 वर्षीय जूनियर विश्व रिकॉर्ड धारक ने एशियन गोल्ड जीतने के लिए 88.06 मीटर की तक जो है तो भाला इन्होंने फेंका है। और इन्होंने जो तो ध्वजवाहक भी इन्होंने किया था। उद्घाटन समारोह में भाला फेंक नीरज चोपड़ा ध्वजवाहक चुना गया था भारतीय दल का। तो asian games में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है? गोल्ड मेडल जीता है। और ध्वजवाहक भी यही थे नीरज चोपड़ा। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, एशियाई खेल अठारह में पुरुषों के 800 मीटर इवेंट में मंजीत सिंह ने कौन सा पदक जीता है? तो एशियाई खेल अठारह में पुरुषों के 800 मीटर इवेंट में मंजीत सिंह ने गोल्ड मेडल जीता है। देखिए दोस्तों, भारत के 28 वर्षीय धावक मंजीत सिंह ने एशियाई खेलों में 2018 में पुरुषों के 800 मीटर इवेंट में गोल्ड मेडल जीता है और इसी के साथ जो देश को नौवां पदक जो तो इन्होंने दिलाया था। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16 है, एशियाई खेल अठारह में भारत के किस खिलाड़ी ने ट्रिपल जंप प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता है? यानी ट्रिपल जंप प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल किसने जीता है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन डी अपरिंदर सिंह ने। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि एशियाई खेल में ग्यारहवें दिन भारत में दो गोल्ड मेडल जीते। पंजाब के एथलीट अपरिंदर सिंह ने ट्रिपल जंप में गोल्ड मेडल जीता है। इन्होंने 16.77 मीटर में, ठीक है, 16.77 मीटर में जो तो इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, पंजाब के एथलीट हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय खिलाड़ी ने एशियाई खेलों में हेप्टाथलॉन में स्वर्ण पदक जीता है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों स्वप्ना बर्मन ने, ठीक है, स्वप्ना बर्मन। देखिए दोस्तों, भारत की स्वप्ना बर्मन ने एथलेटिक्स में देश को पांचवा गोल्ड मेडल दिलाया है और स्वप्ना इस स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय हैं। तो ये आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ, यहाँ पे आपका रिवीजन हो रहा है।
क्वेश्चन नंबर एटीन है, एशियाई खेलों में किस भारतीय महिला खिलाड़ी ने 200 मीटर दौड़ में सिल्वर मेडल जीता है? जिसका राइट आंसर है ऑप्शन बी दुती चंद ने। देखिए दोस्तों, महिला की 200 मीटर दौड़ में एथलेटिक्स दुती चंद ने सिल्वर मेडल जीता। उन्होंने 23.20 सेकंड में अपना दौड़ पूरा कर सिल्वर मेडल पर कब्जा किया है। तो asian games में किस भारतीय महिला खिलाड़ी ने 200 मीटर में दौड़ में सिल्वर मेडल जीता है? राइट आंसर है ऑप्शन बी दुती चंद ने। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस भारतीय खिलाड़ी ने asian games के 800 मीटर दौड़ स्पर्धा में स्वर्ण पदक हासिल किया है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए मंजीत सिंह। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि एशियाई खेलों के दसवें दिन मंजीत सिंह ने 800 मीटर रेस में भारत को नौवां स्वर्ण पदक दिलाया है और मंजीत सिंह ने जो है दोस्तों 800 मीटर की रेस पूरी की है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है दोस्तों, एशियाई खेलों में पारंपरिक मार्शल आर्ट कुराश में भारत के किस खिलाड़ी ने महिलाओं के बावन किलोग्राम वर्ग में रजत पदक जीता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी पिंकी बल्हारा। आपको बता दें कि एशियाई खेलों में पारंपरिक मार्शल आर्ट कुराश में भारत की पिंकी बल्हारा ने महिलाओं के बावन किलोग्राम वर्ग में रजत पदक जीता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, asian games 2018 में भारत के किस खिलाड़ी ने शॉर्ट पुट में गोल्ड मेडल जीता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन है तेजिंदर पाल सिंह। आपको बता चुका हूं मैं पहले ही कि अठारहवें एशियाई खेलों में जो तो सातवें दिन भारत के खिलाड़ी तेजिंदर पाल सिंह ने पुरुषों की शॉर्ट पुट स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता। उन्होंने 20.75 मीटर जो तो गोला फेंका और भारत के लिए सातवां गोल्ड मेडल जीता है। है निम्नलिखित में से किस भारतीय महिला धाविका ने एशियाई खेलों में 400 मीटर दौड़ में नए राष्ट्रीय रिकॉर्ड के साथ सिल्वर मेडल जीता है? राइट आंसर है ऑप्शन डी हिमा दास। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि भारतीय धाविका हिमा दास ने महिलाओं की 400 मीटर में नए राष्ट्रीय रिकॉर्ड के साथ सिल्वर मेडल जीता, उन्होंने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, निम्नलिखित में से किस भारतीय खिलाड़ी ने एशियाई खेलों की घुड़सवारी प्रतियोगिता में सिल्वर मेडल जीता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी फवाद मिर्जा। फवाद मिर्जा दोस्तों एशियाई खेलों की घुड़सवारी प्रतियोगिता में उन्नीस सौ बयासी के बाद व्यक्तिगत सिल्वर मेडल जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बने हैं। ठीक है, तो किस भारतीय खिलाड़ी ने asian games में घुड़सवारी प्रतियोगिता में सिल्वर मेडल जीता है? Fawad Mirza. Question number twenty four है, राही सरनोबत ने एशियाई खेल दो अठारह में पच्चीस मीटर पिस्टल इवेंट में कौन सा पदक जीता है? तो राही सरनोबत ने एशियाई खेल दो अठारह में पच्चीस मीटर पिस्टल इवेंट में कौन सा पदक जीता है? इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, आपको बता चुका हूँ मैं कि राही सरनोबत एशियाई खेल दो अठारह में पच्चीस मीटर पिस्टल इवेंट में स्वर्ण पदक जीता है और इस इवेंट में थाईलैंड की नापस्वाप यांग पीबून को जो तो रजत पदक जीता है और जबकि दक्षिण कोरिया की किम मिंजुंग ने कांस्य पदक जीता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, भारत के किस पंद्रह वर्षीय खिलाड़ी ने निशानेबाजी के डबल ट्रैप स्पर्धा में रजत पदक जीता है? इसका राइट आंसर दोस्तों शार्दुल विहान। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि एशियाई खेलों में पंद्रह साल के शार्दुल शूटर शार्दुल विहान ने डबल ट्रैप स्पर्धा में रजत पदक जीता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, अंकिता रैना ने किस खेल में एशियाई गेम्स के पांचवें दिन कांस्य पदक जीता है? जिसका राइट आंसर है दोस्तों टेनिस में, ठीक है। देखिए दोस्तों, भारतीय टेनिस खिलाड़ी अंकिता रैना ने Asian games 2018 के टेनिस एकल मुकाबले में जो तो ब्रॉन्ज मेडल जीतकर बड़ी उपलब्धि हासिल की है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, विनेश फोगाट ने एशियाई खेलों में कौन सा पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बनकर इतिहास बनाया है? तो आपको बता चुका हूँ पहले ही, जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। विनेश फोगाट ने एशियाई खेलों में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बनकर इन्होंने इतिहास रच दिया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, निम्नलिखित में से किस भारतीय धावक ने अठारहवें एशियाई खेलों के बारहवें दिन पुरुषों की 1500 मीटर स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी जिनसन जॉनसन ने। देखिए दोस्तों, भारतीय धावक जिनसन जॉनसन ने अठारहवें एशियाई खेलों में बारहवें दिन पुरुषों की 1500 मीटर स्पर्धा में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, एशियाई खेलों में अब तक कौन से देश की टीम सबसे अधिक स्वर्ण पदक अर्जित करके पहले स्थान पर बरकरार है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी चाइना। चाइना ने जो तो जीता, आपको बता चुका हूँ पहले भी। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एशियाई खेल में निम्नलिखित में से किस स्थान पर आयोजित किए गए? तो आपको बता चुका हूँ कि जकार्ता और पोलेम्बेंग शहरों में जो तो आयोजित किए गए। दोस्तों एक बार फिर से आपको रिपीट कर देता हूँ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपके एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। उद्घाटन समारोह का ध्वजवाहक कौन थे? भाला फेंक जेवलिन थ्रोवर नीरज चोपड़ा। 18 से अगस्त से 2 सितंबर तक Asian games हुए हैं और इसमें 45 देशों ने जो तो 40 खेलों की चार सौ पैंसठ स्पर्धाओं में भाग लिया था। आपको बता दें कि पहली बार जो खेल आयोजित किए गए थे वो किए गए थे ई स्पोर्ट्स तथा कैनो पोलो। और ई स्पोर्ट्स में जैसे वीडियो गेम्स और जो शुभंकर था भिन्न भिन्न काका और अतुंग, भिन्न भिन्न एक स्वर की चिड़िया, अतुंग एक हिरण और काका एक गैंडा है। और आपको बता दें कि ये तीनों देश के पूर्व, मध्य और पश्चिमी क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं। इसका ध्येय था एशिया की ऊर्जा। और समापन समारोह जो तो इसका ध्वजवाहक कौन बनी? समापन समारोह का ध्वजवाहक थी भारत की ध्वजवाहक हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट जो आपको बताया हूँ ये नोट कर लीजिएगा और रिवीजन कर लीजिएगा ताकि आपको याद रहे। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगी, आपके एग्जाम में जरूर हेल्पफुल रहेगी। यदि वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा। और आपको बता दें कि इस वीडियो की PDF फाइल के लिए आप हमारे telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, वहाँ पे आपको इसकी PDF फाइल मिल जाएगी। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी आपको। telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। और आप हमारे Facebook page को भी लाइक कर लीजिए, वहाँ पे बहुत सारे नोट्स आपको मिलते रहते हैं। आप हमें Instagram पे follow कर सकते हैं, Online Study Point ऑफिशियल के नाम से आईडी है। और सारे जो तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, ठीक है। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा, चैनल को Subscribe करके जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। चलिए thank you, आपका दिन शुभ हो, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, ऑल द बेस्ट.